प्यारे बच्चों नमस्कार। इस तरीके के question को कैसे हल करें जहाँ पर आपको कोई परफेक्ट square नंबर फाइंड करना है, ग्रेटेस्ट 5 Digit नंबर, चाहे आपको 7 दे दें, 8 दे दें, कुछ भी दे दें, तरीका बिल्कुल सिंपल रहेगा। तो यहाँ पर पहले पहचान करो कि आपका ग्रेटेस्ट 5 Digit नंबर होता कौन सा है। तो 5 Digit नंबर की शुरुआत कहाँ से होती है बच्चों, देखिए 1 2 3 4, यहाँ से आपका 5 Digit नंबर शुरू होता है। कितना है? 10,000। ये आपका स्मॉलेस्ट 5 Digit नंबर है। ओके, उसके बाद चलते हैं तो 1 2 3 4 5, ये आपका ग्रेटेस्ट 5 Digit नंबर है। ठीक है, ये देखिए बेसिक जानकारी आपको पता है, बेसिक जानकारी पता तो अब हम निकाल लेंगे। इसमें क्या लगा देना है, अपना लॉन्ग डिवीजन मेथड लगा देना है। ठीक है, चलिए लॉन्ग डिवीजन मेथड लगा देते हैं। आप जानते हैं लॉन्ग डिवीजन, नहीं जानते तो हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर आप सीख सकते हैं। देखिए इस दिशा में आगे बढ़ते हुए दो अंकों को साथ लेना, अंडरलाइन, फिर आगे दो अंक अंडरलाइन, अंदर में कितना आ गया 9। 9 के लिए हम क्या लेते हैं बच्चों, तीन गुणा तीन कितना होता है 9, जिसको लेंगे एक बार यहाँ ऊपर लिख देंगे। उसके बाद इसको जोड़ना रहता है और इसको घटाना, नौ माइनस नौ जीरो आ गया, ऊपर से हम इसको यहाँ ले आते हैं। अब ये जो 6 है इसके साथ 1 से लेकर 9 तक कौन सी संख्या का गुणा करें कि आपका इससे बढ़ाना है। देखिए 1 से गुणा किया कितना आ रहा है 61, किससे गुणा किया 1 से, फिर वही जोड़ना है और इसको घटाना है और ऊपर से अब इसके साथ जिसे हम 6 लेते हैं, 6 का गुणा करते हैं, किसको लिया 6 को, फिर बच्चों इसको घटाना है, कितना आ गया 143 आ गया। यह जो आपका माइनस करने पर आया इसको हम किसमें से घटा देंगे, यह आपका संख्या है जिसका हमने अभी यहाँ पर जिसके लिए यानी शेषफल घटाएंगे तो पीछे हमारे पास क्या आ जाएगी, एक परफेक्ट, अ, square नंबर आ जाएगा। ठीक है, जो कि किसका square होगा, इसका square होगा, जो कि यहाँ पर आपका ऊपर आया, कितना हो गया 6 5 8 9 9, जो कि किसका square है आपका 316 का square है। तो यहाँ पे आपका answer क्या आ गया, ग्रेटेस्ट 5 Digit नंबर है और परफेक्ट square है, ये है। ओके, तो आप अपने कैलकुलेटर में चेक कर सकते हैं। जैसे 316 का जब आप square करते हैं तो कितना आता है निन्यानवे हज़ार आठ सौ छप्पन, निन्यानवे हज़ार आठ सौ छप्पन।